क्या आपने चाय पत्ती में शैंपू का इस्तिमाल किया है अगर नहीं किया तो आज के बाद ना आप ज़रूर करने लगेंगे क्योंकि चाय पत्ती में शैंपू का इस्तिमाल करने से एक बहुत अच्छा नुस्खा तयार होता है ये एक ऐसा तरीका है जिससे आपके बाल नेचुरली जड़ से काले रहेंगे और वो रूखे और बेजान बाल जो रहते हैं ना उनमें भी शाइनिंग आ जाएगी आप सिर्फ एक दिन में नहीं बलकि हर रोज पैसा बचा सकते हैं गंजे के भी सर पर बाल आ जाएंगे ये इतना पावरफुल नुसका है हम आपको उसका पूरा प्रोसेस डेटेल में बताएंगे लेकिन उससे पहले आप हमें कॉमेंट में ये बताएए कि आप ये वीडियो दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं जिससे हम आपको थैंक्य बोल पाएं हमारी पिछली वीडियो का थैंक्स जाता है विकास जी बरेली से सोनू सेंजी राजिस्थान से राजेंदर सिंग जी चंडीगर से और खुश्बू सोनी जी अलीगर से तो आप देख सकते हैं कि चाय पत्ती में हमने शेंपू और एक ग्लास फिल्टर का पानी मिला दिया है अब इसको क्या करना है गैस पर चड़ा देना होगा और इसमें जब तक उबालना आ जाए ना तब तक इसमें कुछ भी नहीं डालना है और देखो इसमें जैसे ही उबाल आ जाए वैसे ही इसमें हमें एड कर देना होगा पांस से दस आवला अब इसको दो मिनट तक और उबाल लेंगे लेकिन हाथ तब तक इसको चलाते रहेंगे अब क्योंकि इसमें चाय पत्ती फूल ने लगेगी तो वो नीचे बैठेगी अब इसमें डालेंगे हम सफेज चावल सफेज चावल जादा नहीं डालने बहुत कम मतलब एक बड़ा जम्म सफेज चावल डाल देना अब इसमें डालेंगे मैथी दाना लेकिन ध्यान नहें जब भी हम मैथी दाना डालें तब इसकी flame ना बहुत जादा high नहीं होनी चाहिए हमेशा medium या low flame पर ही मैथी दाना डालें जिससे वो अपना बहुत अच्छा सा असर छोड़ेगा इसके बाद क्या करेंगे हम 2 मिनट तक इसको और चलाएंगे अब 2 मिनट तक चलाने के बाद इसमें हम डालेंगे करी पत्ता जिसे आप मीठी नीम भी बोलते हो हमने तो सूखा करी पत्ता डाला है क्योंकि हमने स्टोर करके रखा था इन सब चीजों में क्या होता है ना बहुत अच्छे अच्छे पोशक्तत होते है अब पानी में अबालने से ये पोशकतत तो पानी में आ जाएंगे जिससे आपके बाल रूख्यों और बेजान रहने की बजाए ना बहुत अच्छी बालों में शाइनिंग आ जाएगी इस पूरे मिश्णन को लगबग 20 मिनट तक अबाला जाता है उसके बाद क्या होगा इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे देखो चाय पत्ती फूल गई और बाकी चीज़ें भी देखो अच्छी तरीके से गल गई है जावल हमने जो डाल यहां देखो फटा फट से चूट रहें अब मैथी दाना दिखाते हैं मैथी दाना भी बिल्कुल देखो इतना मसलने पर तो तूट रहा है अब इसे ठंडा करने के बाद हम अच्छे से इसको छाल लेंगे हमने एक बाउल में इसको निकाल लिया है देखो कितना अच्छा सा कलर आ रहा है अब आपको इसको यूज कैसे करना है वो बताते हैं नहाने से दो घंटे पहले आप इसे बालों की जड़ों में लगबग 20 मिनट तक अच्छे से मसाज करके लगाए और दो घंटे बाद जो भी आप शेंपू यूज करते हैं उससे अपना सरवाश कर लीजिए बालों को अच्छे से धो लीजिए हफते में यह दो से तीन बार यूज कीजिए लेकिन दीरे धीरे करके ऊ-फ्रिक्वेंसी कम कर दे ना हफते में एक ही बार यूज करना तो हम तो यह नुषखा यूज करते हैं हमारे बड़ा काम आता है कम दामों में बन जाता है आप भी इसे यूज करें और हमें comment में बताएं कि आपको कैसा लगा और अगर आपको ये information पसंद आई हो तो हमें like और share करना ना भूले हमारे page को भी follow जरूर करें हमारी वीडियो को तब प्यार और support करने के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद चली मिलते हैं अगली या फिर नई ट्रिक के साथ तब तक के लिए टाटा बाई बाई राधे राधे